दोस्तों incoming call तो आप सभी लोगों के मोबाइल में रोजाना आती है, वो चाहे आपका कोई फ्रेंड कर रहा हो या कोई आपका कोई फैमिली मेंबर कर रहा हो या कोई दोस्त कर रहा हो, लेकिन यदि आप अपने मोबाइल के अंदर कोई भी incoming call आने से पहले, आज जो मैं आपको इस वीडियो में तीन खतरनाक trick के बारे में बताने वाला हूं, यदि आप उसको सेट कर लेते हैं तो दोस्तों जो भी देखेगा वो चौंक जाएगा और दोस्तों आपसे जरूर पूछेगा कि काश मुझे भी इस चीज के बारे में पता होता, और दोस्त मुझे जरूर से इसके बारे में बता दीजिए। अब दोस्तों incoming call आपके मोबाइल में भी आती है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। जो मैं तीन trick आपको बताने वाला हूं आज, इस वीडियो को पूरा देखकर समझना, बहुत ही यूजफुल वीडियो होने वाली है, बहुत ही आपके काम आने वाली है यह वीडियो। अब दोस्तों ये तीन trick क्या है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, यदि आपके पास रोज incoming call आती है तो आपको अपने मोबाइल में तीन सेटिंग करके रखनी चाहिए, जिनको दोस्तों आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल साबित होगी। और दोस्तों जो भी आपकी इन तीन सेटिंग्स को देखेगा आपके मोबाइल के अंदर, वो तो चौंक ही जाएगा और आपसे पूछ सकता है कि यार आपका कौन सा मोबाइल है, मुझे भी बता दो कैसे होंगी ये मेरे मोबाइल के अंदर। अब दोस्तों क्या है incoming call के तीन सीक्रेट trick, अब थोड़ा ध्यान से समझना। पहले trick को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मान लीजिए कि आप अपने मोबाइल में व्हाट्सएप को यूज कर रहे हैं, ओके, और व्हाट्सएप को यूज करते करते अचानक से किसी की आपके पास Call आ जाए, ओके, तो फिर दोस्तों क्या होगा? आप देख सकते हो आप तो व्हाट्सएप यूज कर रहे थे अपना, लेकिन किसी की Call आ जाती है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास Call आई और यहां पर जो मेरा व्हाट्सएप था वो हट चुका है। अब यदि मैं इस Call को अटेंड करूंगा या फिर नहीं उठाना चाह रहा हूं, तो जब तक मुझे वेट करनी पड़ेगी व्हाट्सएप खोलने के लिए, जब तक कि मैं इस Call को कट नहीं कर देता या फिर उठा नहीं लेता। जैसे कि मैं इसको कट कर देता हूं भी, जैसे ये Call कट होगी उसके बाद मैं अपने व्हाट्सएप को नॉर्मली जो है यूज कर पाऊंगा। लेकिन नहीं, यदि दोस्तों आप अपने मोबाइल में एक सेटिंग कर लेते हो, उसके बाद यदि किसी की incoming call आती है तो आप फर्क देखना, फर्क आपको क्या देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको सेटिंग कर लेनी है, आपको जाना है अपने मोबाइल के डायलर पैड में, जहां से आप कोई भी नंबर डायल करके किसी के पास Call करते हो। यहां पर जाने के बाद आपको ऊपर की साइड थ्री डॉट पर जाना है, सेटिंग में जाना है। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा call display while using app. आप देख सकते हो थोड़ा नीचे जाके यहां पर देखेंगे call display while using app का एक ऑप्शन है, आप इस पर जो है क्लिक कर देंगे। यहां पर दोस्तों तीन सेटिंग मिलेगी आपको, पहली है फुल स्क्रीन, सेकंड है पॉपअप और थर्ड है मिनी पॉपअप। तो आपको यहां पर क्या करना है, पॉपअप पर क्लिक कर देना है। पॉपअप पर क्लिक करने के बाद यहां पर ऑप्शन मिलेगा नीचे कीप Call इन पॉपअप, तो आप इसको ऑन कर देंगे। ओके, अब, अब आप देखना मैं अपने व्हाट्सएप को ओपन करता हूं और यहां पर यदि मेरे पास Call आएगी तो आप देख सकते हो ऊपर ऊपर आई है इस बार कॉल, पूरी स्क्रीन पर नहीं आई है। अब दोस्तों आप इस कॉल को ऊपर से कट भी कर सकते हो और अटेंड भी कर सकते हो और व्हाट्सएप को भी कंटिन्यू यूज कर सकते हो। तो है ना दोस्तों, बहुत ही अमेजिंग trick जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, जिससे आप डिस्टर्ब नहीं होंगे जब आप कुछ भी कर रहे होंगे अपने मोबाइल के अंदर, कोई भी एप्लीकेशन यूज कर रहे होंगे। दोस्तों व्हाट्सएप का केवल एग्जाम्पल है, ओके। अब ये थी दोस्तों हमारे पहले नंबर की trick. अब दोस्तों बात करेंगे सेकंड नंबर की trick, जिससे दोस्तों आप किसी की भी पोल खोल के रख सकते हो। वो trick क्या है, अब थोड़ा ध्यान से देखना। थर्ड नंबर की trick को जरूर देखकर जाना, बहुत ही ज्यादा वीआईपी है, ओके। सेकंड नंबर के लिए थोड़ा ध्यान से समझना, आप इस trick से किसी की भी पोल खोल के रख सकते हो यदि आप किसी एक केवल अपने मोबाइल के अंदर एक सेटिंग करके रख लेते हो। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, मान लीजिए कि आपके पास किसी की कॉल आ रही होती है और वो कॉल किसी अननोन नंबर से आ रही होती है, तो आप सोचते हो कि यार ये किसकी कॉल आ रही है, लेकिन कैसा हो कि यदि किसी अननोन नंबर से कोई भी कॉल आए तो उसके नाम का आपको पहले ही पता चल जाए, वो भी एक्चुअल नेम क्या है उसका, कोई उसमें फ्रॉडबाजी नहीं होगी, ओके। और इसके लिए आपको कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करने की भी जरूरत नहीं है, केवल आपको अपने मोबाइल में एक सेटिंग करनी है। वो सेटिंग क्या है, आपको वापस से अपने मोबाइल के डायलर पैड वाले सेटिंग पर जाना है, जहां से आप कोई भी नंबर डायल करते हो। यहाँ पर ऊपर जाना है आपको थ्री डॉट पे, सेटिंग पे जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जिस ऑप्शन का नाम रहता है caller ID and spam protection. अब आप लोग सोच रहे होंगे इसके बारे में तो हमें पता है, लेकिन इसके अंदर एक चीज है जिसके बारे में आपको नहीं पता है, ओके। यहां पर आपको क्या करना है, एक ऑप्शन मिलेगा only block high risk scam call, एक ऑप्शन है block all spam and scam call. तो आप क्या काम करते हो, इस पर टिक रखते हो। आपको क्या काम करना है, block all spam and scam call, इस पर क्लिक करना है, ओके। और यहां पर दोस्तों आपको क्या करना है, अब इस सेटिंग को ऑन कर देना है, ओके। अब दोस्तों क्या होगा, जब भी किसी की अब आपके पास कॉल आएगी जो कि आपके पास स्पैम कॉल है, तो उसका ये ऑटोमेटिक उसको ब्लॉक कर देगा और उसका जो है आपको ऊपर से एक नोटिफिकेशन दे देगा किस नंबर से आपके पास ये कॉल मैंने ब्लॉक की है, ये फ्रॉड था, ओके। तो अगले की पोल भी खुल जाएगी और आपका नुकसान होने से भी बच जाएगा। उसका पूरा नाम बताएगा दोस्तों ये नोटिफिकेशन देकर, ओके। तो इस तरीके से आप अपने वाले में सेकंड नंबर की सेटिंग को भी करके रख सकते हो। अब दोस्तों बात करेंगे थर्ड नंबर की सेटिंग, जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा वीआईपी होने वाली है। दोस्तों थर्ड नंबर की जो सेटिंग है वो ये है कि कभी ना कभी आपके मन में एक ख्याल जरूर आता होगा कि यदि आपका कोई पर्सनल नंबर है और यदि उसके आपके पास कॉल आए तो उसका किसी के पास भी नंबर दिखाई ना दे, ना ही तो उसका नंबर दिखाई दे और ना ही उसका नाम दिखाई दे, बस उसकी कॉल आ जाए, है ना। मान लीजिए कि आपका कोई पर्सनल फ्रेंड है या फ्रेंड्स है, ओके, और आप अपने फैमिली के बीच में रहते हो, जब भी उसकी कॉल आएगी तो किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा, केवल आपको ही पता चलेगा कि हाँ आपके फ्रेंड की कॉल आ रही है। ओके, इस तरीके से आप किसी भी नंबर पर सेट कर सकते हो अपने मोबाइल के अंदर। ओके, इससे आपकी प्राइवेसी मेंटेन रहती है और भी बहुत कुछ जो है आपकी पोल खुलने से बच जाती है। ओके, फैमिली के अंदर। ओके, अब दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या है, थोड़ा ध्यान से देखना। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या काम करना है, आपको मैं डिस्क्रिप्शन में एक एप्लीकेशन का लिंक दे दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से डायरेक्ट उसको डाउनलोड कर लेना, या फिर आप जो है इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको एप्लीकेशन का नाम भी बता दूंगा। ओके, तो अब सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। जब आप इस एप्लीकेशन को पहली बार डाउनलोड करके ओपन करते हो, उस तरीके से ये एप्लीकेशन जो है ओपन हो जाती है। अब दोस्तों यहां पर आपको कुछ सेटिंग करनी है और दोस्तों लास्ट वाली सेटिंग को जरूर समझ के जाना, अदरवाइज आप इस एप्लीकेशन को यूज नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले एप्लीकेशन आपसे मांगती है step one, step two, step three, step four, step five. इन सभी स्टेप्स को फॉलो करना है, इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल के अंदर एक्टिवेट कर देना है। वो कैसे? सबसे पहले आपको ड्रॉ ओवर अदर app की परमिशन मांगते हैं, इस पर क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे। ओके, इसके बाद यहां पर आपसे अपीयर ऑन टॉप की जो परमिशन है, इस एप्लीकेशन का नाम ढूंढना है और यहां पर दोस्तों उस सेटिंग को जो है ऑन कर देना है। ओके, इसके बाद बैक जाएंगे, यहां पर रीड फोन स्टेट का परमिशन है, इस पर क्लिक करेंगे, अलाउ कर देंगे। ये दोनों टिक हो चुकी है। Set lock type, set lock type पर क्लिक करेंगे, पिन या पैटर्न वो आपकी इच्छा है, मैं बनाता हूं पिन। ओके, और यहां पर मैं डाल लेता हूं दोस्तों सेट पिन पर zero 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 zero. Next करेंगे, नेक्स्ट करने के बाद यहां पर जीरो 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 इसको कंफर्म करेंगे और दोस्तों जैसे ही ये कंफर्म हो जाता है, इसके बाद यहां पर आप देखेंगे चेंज पिन लिखा हुआ आ चुका है, यानी कि आपका पिन सेट हो चुका है। अब यहां पर आपको इनेबल लॉक पर क्लिक करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है सेट बैकग्राउंड का। सेट बैकग्राउंड पर यदि आप क्लिक करते हो तो यहां से आप अपनी मनपसंद या फिर अपना फोटो भी सिलेक्ट जो है कर सकते हो अपनी गैलरी से। ओके, जैसे किसी की कॉल आएगी तो जो है आपका फोटो जो है दिखाई देने लगेगा आपकी स्क्रीन पर। ओके, तो यहां से आप कुछ इस तरीके से सेटिंग भी अपने मोबाइल में कर सकते हो। ओके, अब ये काम करने के बाद ये जो एप्लीकेशन थी आपके मोबाइल में एक्टिवेट हो चुकी होगी। अब दोस्तों यदि किसी की कॉल आएगी, मैंने लॉक लगा दिया है, अब यदि किसी की मेरे मोबाइल पर कॉल आएगी, आप देखना किस तरीके से आएगी। तो कॉल आते ही आप देख सकते हो दोस्तों यहां पर ना ही तो उसका नंबर आ रहा है, ना ही नाम आ रहा है। यहां पर आ रहा है incoming call lock, incoming call आ रहा है लिखा हुआ, ना ही किसी का नंबर, ना ही किसी की कॉल, मतलब कि नाम, कुछ भी नहीं आ रहा है। तो आप समझ जाएंगे कि हाँ अब ये जो है कोई प्राइवेट फोन है। तो यदि कोई और इसको उठाने की कोशिश करेगा उठेगा भी नहीं, क्योंकि पिन तो केवल आपको पता होगा। ऐसे ही आप यहां पर अपना सही पिन डालेंगे जीरो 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 जो भी आपने बनाया होगा, उसके बाद आप इस कॉल को अटेंड कर पाएंगे। सबसे बड़ी बात यह है जो आपकी कॉल का इंटरफेस होगा वो भी चेंज हो जाएगा, आईफोन के जैसा आप जो है कॉल अपनी अटेंड कर पाएंगे इस तरीके से स्लाइड करके। आप देख सकते हो कितना अच्छा इंटरफेस जो है हो चुका है। ओके, यहाँ पर फेस टाइम पर जा सकते हो और दोस्तों यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट निकाल के डायरेक्ट दूसरी कॉल भी कर सकते हो, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है आपके मोबाइल के लिए। ओके, incoming call के लिए। तो दोस्तों ये तीन ट्रिक थी जो मुझे आपको वीडियो में बतानी थी। अब दोस्तों यदि बात करें इस एप्लीकेशन का नाम क्या है, ओके, तो एप्लीकेशन का नाम है incoming call lock. Okay, आप डायरेक्टली प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, अदरवाइज आपको लिंक नीचे मिलेगा, लिंक पर क्लिक करना, डायरेक्ट आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। मैंने उसके बारे में और भी पूरा प्रोसेस आपको समझाया अपनी वेबसाइट पर। ओके, तो दोस्तों ये था इस वीडियो में। I hope ये वीडियो आपको चलेगी, कुछ नया सीखने को मिला होगा तो वीडियो पर लाइक करना। नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।